दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Agro Tech Study में। और दोस्तों मैं हूं अरविंद यादव। दोस्तों जैसा कि आपको पता है ब्लूप्रिंट चेंज हो गया है, फिर ये आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट है जल निकास, यानी आपका सब्जेक्ट तो पता ही है आपको, CropProductionandhorticulture का पहला चैप्टर लेकर हाजिर हूं दोस्तों नए ब्लूप्रिंट के आधार पर। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, इस चैप्टर से चार नंबर का आपका पूछा जाने वाला टोटल और दो दो नंबर के दो प्रश्न इससे पूछे जाएंगे। कितने प्रश्न पूछे जाएंगे? दो दो नंबर के दो प्रश्न, यानी छोटे छोटे प्रश्न आपको इस चैप्टर से मिलने वाले हैं। तो दोस्तों पहले मैंने आपको बड़े बड़े चार चार नंबर के प्रश्न पढ़ाए थे, लेकिन अब इस वीडियो में नए ब्लू प्रिंट के अनुसार दो दो नंबर के प्रश्न मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन पर डे मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, तो हम इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं बिना रुके। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, जल निकास किसे कहते हैं। जल निकास क्या किसे कहते हैं सब जानते हैं दोस्तों कि खेत में भरे हुए फालतू पानी को कृत्रिम रूप से बाहर निकालना ही जल निकास कहलाता है या जल निकास कहते हैं। सब जानते हैं दोस्तों, खेत अपना आएगा, वर्षा हुई, वर्षा से खेत में कभी पानी भरा जाता है तो कृत्रिम रूप, कृत्रिम मतलब किसी व्यक्ति के द्वारा या किसी के भी द्वारा, मनुष्य द्वारा वो काम किया जा रहा है तो उसे हम लोग कहते हैं जल निकास। तो अच्छी तरह समझ में आ गया हो आपको जल निकास किसे कहते हैं, जो फालतू पानी भरा रहता है उसको बाहर निकालने को। ठीक है, अच्छा जल निकास के उद्देश्य लिखिए। दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको पता है पहले वाला भी और दूसरा वाला भी, और मैंने जितने भी क्वेश्चन बनाए सभी दो दो नंबर के क्वेश्चन बनाने की कोशिश की है। जल निकास के उद्देश्य क्या है, मतलब हम जल निकास क्यों करते हैं। सबसे पहली बात है भूमि को दलदली होने से बचाने के लिए। बिल्कुल इसलिए करते हैं कि भूमि दलदल होने से बच जाए। दलदल का मतलब क्या होता है दोस्तों, कीचड़, कीचड़ नुमा ना हो जाए। तो याद रखना पहला पॉइंट, भूमि को दलदली होने से बचाना। दूसरा है भूमि की जुताई बुवाई समय पर करने के लिए। बिल्कुल दोस्तों क्या होगा अगर पानी भरा रहेगा तो क्या हम जुताई बुवाई समय पर कर सकते हैं? नहीं ना, तभी तो हम अगर पानी को बाहर निकाल देंगे तो जुताई भी और बुवाई भी समय पर कर सकेंगे। तो हम इसलिए ही जल निकास करते हैं। दूसरा उद्देश्य क्लियर हो गया। तीसरा उद्देश्य है दोस्तों, मैंने बना दिया, अगर कभी आप एक भूल जाते हो तो तीसरा भी आपको याद बना रहे। वैसे तो दो ही पूछे जाने, तीसरा भी मैंने बोल दिया जिससे आपको अगर एक भूल जाते हो तो आपको याद बना रहे। भूमि का तापमान सही रखने के लिए, बिल्कुल अगर पानी भरा रहा तो आप जानते हो कि पानी ठंडा होता है तो उससे टेम्परेचर कम हो सकता है, तो अगर हम पानी को बाहर निकाल दें तो वहाँ का तापमान कैसा बना रहेगा, बिल्कुल सही बना रहेगा। तो आपको दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए। अब बात करते हैं दोस्तों हम अगले तीसरे क्वेश्चन पे। तीसरा क्वेश्चन है जल निकास के लाभ या महत्व बताइए। मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि लाभ और महत्व का मतलब एक ही होता है। आपके एग्जाम में चाहे लाभ पूछे या महत्व पूछे उसका मतलब एक ही होगा। ठीक है, तो क्या महत्व होता है बताइए दोस्तों। पहला तो भूमि दलदली होने से बच जाती है, यहाँ पर क्या है, जाती है, वहां पर क्या है, बना दलदली होने से बचाने के लिए। उद्देश्य और लाभ में यही तो अंतर है और कुछ अंतर नहीं। वहां पर कह रहे थे हम भूमि को दलदली होने से बचाने के लिए करते हैं हम पानी को बाहर, यहाँ पे क्या कह रहे हैं हम, भूमि अगर हमने पानी को बाहर निकाल दिया तो क्या होगा, भूमि दलदली होने से बच जाती है। पहला लाभ को हमको ये हो जाता है, मतलब कीचड़नुमा होने से बच जाती है। दूसरी बात है, दूसरा लाभ जो है, भूमि का तापमान सही हो जाता है, बिल्कुल टेम्परेचर बिल्कुल सही बना रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि पानी को हमने बाहर निकाल दिया। वैसे दो मैं मोस्ट है, फिर भी मैं और बता देता हूँ। भूमि अनुपजाऊ होने से, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, भूमि अनुपजाऊ होने से बच जाती है। अनुपजाऊ का मतलब तो आप लोग जानते होंगे, अनुपजाऊ मतलब उसमें अगर पानी भरा रहा बहुत समय तक तो आपकी भूमि अनुपजाऊ हो गई, उसमें किसी प्रकार की फसल नहीं हो पाएगी, उसका उर्वरकपना जो है वो चला जाएगा, ठीक है ना। भूमि दलदली होने से क्षारीय लवणीय भी हो जाती है, आप जानते होंगे अच्छी प्रकार से। अगर अधिक समय तक पानी भरा रहा तो भूमि आपकी क्या हो जाएगी, अम्लीय हो जाती है, जनरली बात करें तो, है ना। तो अगर पानी निकाल दिया तो वो अनुपजाऊ होने से बच जाती है। भूमि की जुताई एवं बुवाई, यहाँ पर भी मिसप्रिंट हुआ थोड़ा सा, बुवाई भाई नहीं होगा, बुवाई समय पर हो जाती है। बिल्कुल जब हमने पानी निकाल दिया तो ये समय पर हमारा हो जाता है। अगर आपको उद्देश्य याद है तो पीछे सिर्फ आप लगा दीजिए ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है, जाता लगा दीजिए, आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा जो लाभ या महत्व होता है। क्लियर हुई ये बात आपको, उम्मीद करता हूं। आगे है दोस्तों जल निकास के तरीकों या विधियों के नाम लिखिए। दोस्तों कौन कौन सी ऐसी विधियां होती हैं जिनसे हम जल निकास करते हैं, तो हम लोग जान लेते हैं।
तो विधियां कौन कौन सी हैं दोस्तों देख लीजिए। सबसे पहले है पृष्ठीय जल निकास। तो पृष्ठीय मतलब ऊपर, सतह की बात कर रहे हैं। जब जल निकास की नालियां भूमि की सतह के ऊपर बनाई जाती हैं तो उसे पृष्ठीय जल निकास कहते हैं। किसे कहते हैं? जब जो पानी निकालने की नालियां होती हैं उनको भूमि के अगर ऊपर बनाते हैं, सतह पर बनाते हैं, तो क्या कहा जाता है उसे? पृष्ठीय जल निकास। दूसरा कौन सा होता है दोस्तों? भूमिगत जल निकास। तो भूमिगत जल निकास क्या होता है? भूमिगत, गत मतलब नीचे, भूमि के अंदर। तो बहुत सारे बच्चे तो ये सोच रहे होंगे कि नीचे कैसे बनाते होंगे। बिल्कुल नीचे बेटा पाइप लगाकर बनाया जाता है, या तो बड़े-बड़े पाइप लगा सकते हैं नीचे गाड़ कर करके, या आप पत्थर की पक्की नाली बना सकते हैं। कुल मिलाकर मेरा ये कहना है। तो भूमिगत जल निकास होता क्या है देख लीजिए आप लोग। जब जल निकास की नालियां भूमि की सतह के नीचे बनाई जाएं, कहां बनाई जाएं? नीचे बनाए, तो उसे हम भूमिगत जल निकास कहते हैं। तो आपको ये जो विधियां हैं, दोनों विधियां अच्छी प्रकार से समझ में आ गई होंगी। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की।
आगे पांचवा पॉइंट क्वेश्चन है दोस्तों, भूमिगत जल निकास के प्रकार लिखिए। जो भूमिगत जल निकास होता है वो आपका पांच प्रकार का होता है। पहले हम बात करें टाइल्स जल निकास, दूसरा पाइप जल निकास, तीसरा स्टोन जल निकास, फिर है आपका मूल जल निकास और पांचवा आपका मूल जल पोल जल निकास। तो वैसे तो इनकी बहुत डिटेल भी है आगे, लेकिन डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, सीधा आपका पूछा जाएगा कि भूमिगत जल निकास के प्रकार बताइए। तो पांच प्रकार होते हैं, दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसलिए मैंने इसको शॉर्ट कर दिया है, वैसे बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो आप इसको इस प्रकार से पूरे जो प्रकार हैं उनको याद रखेंगे, ठीक है। और किसी को डाउट लगता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है ना। इससे बाहर नहीं जाने वाला, आपका हंड्रेड परसेंट पूरा इसी में से ही आएगा, आप बस इसको पढ़ते चलिए। भूमिगत जल निकास के दो गुण या दो दोष लिखिए। मैंने उसी प्रकार क्वेश्चन आपका पूछा है कि भूमिगत जल निकास के दो गुण या दो दोष। पहली बात है, गुण की बात कर लेते हैं तो कृषि क्रियाएं करने में परेशानी नहीं आती। भूमिगत अगर हम नीचे नाली बनाएंगे भूमि के अंदर तो बताइए कृषि क्रियाएं करने में परेशानी आएगी कि नहीं आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी, क्योंकि नीचे से पानी निकल रहा है, नीचे नालियां बनी है भूमि के अंदर। ऊपर तो हम चाहे जुताई हो, बुवाई हो, निराई गुड़ाई हो, तो उनमें हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। कहने का मतलब है कृषि क्रियाएं करने में कोई बाधा नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं। दूसरी बात, दूसरा क्या है गुण, नालियों की बार बार मरम्मत नहीं करनी पड़ती है। बिल्कुल, नालियां जब नीचे बनाई जाती हैं बेटा तो वो पक्की बनाई जाती हैं, जब वो पक्की बनाई जाती हैं तो बार बार टूटती नहीं है, जब वो बार बार नहीं टूटती हैं तो बार बार उनकी मरम्मत नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है ना। ये गुण है। तीसरा गुण कौन सा है ये भी आप देख लीजिए, मैंने तीसरा भी जोड़ दिया, भूमि कटाव की संभावना कम रहती है। भूमि कटाव का मतलब क्या होता है? देखो, अगर ऊपर से पानी बहेगा तो मिट्टी भी साथ में भी जाएगी पानी के साथ में, लेकिन ये नालियां कहाँ बनाई जा रही हैं? भूमि के अंदर यानी नीचे, तो भूमि कटाव की संभावना क्या हो जाती है? कम हो जाती है। अब बात करें हम दोषों की, दोष कौन कौन से होते हैं इसमें? तो पहला दोष तो ये है कि नालियां बनाने में खर्च अधिक आता है। बिल्कुल खर्चा अधिक आएगा क्योंकि पक्की नालियां बनाना पड़ रहा है, नीचे बनाते हैं तो खर्चा इसमें क्या होता है, अधिक आएगा। सीधी सी बात है, सिंपल बात है, नीचे बनाओगे खुदाई करना पड़ेगा, जब जाके पाइप लगाने पड़े, कहने का मतलब इसमें खर्चा अधिक आएगा। दूसरा, नालियों का आकार घटाया बढ़ाया नहीं जा सकता है, बिल्कुल, क्योंकि पक्की है, कैसे घटाया बढ़ाया तो बड़ा दिक्कत आती है, ठीक है ना। तो ये थे आपके दोस्त। बात कर लेते हैं आगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृष्ठीय जल निकास एवं भूमिगत जल निकास में अंतर बताइए। डिफरेंस बिटवीन पृष्ठीय जल निकास एवं आपका भूमिगत जल निकास, दोनों में। तो पृष्ठीय जल निकास तो क्या होता है देख लीजिए, यह नालियां भूमि की सतह पर बनाई जाती हैं। पृष्ठीय जल निकास की जो नालियां हैं वो कहाँ बनाई जाती हैं? भूमि की सतह के ऊपर, यानी ऊपर बनाई जाती हैं, ठीक है। जबकि भूमिगत जो नालियां होती हैं, यह नालियां जल निकास वाली आपके भूमि की सतह के नीचे बनाई जाती हैं। आगे बात करते हैं आपके दूसरे पॉइंट की, नालियाँ बनाने में खर्च कम आता है। बिल्कुल, पृष्ठीय जो नालियाँ होती हैं जल निकास वाली, उनको बनाने में खर्च कम आता है। क्यों आता है? क्योंकि ऊपर कच्ची नालियाँ कोई भी आम किसान बना सकता है, तो उसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। जबकि भूमिगत नालियाँ बनाने में खर्च अधिक आता है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर खर्चा क्यों अधिक होगा, क्योंकि पक्की बनेंगे, सीमेंट भी लग सकता है, लोहे भी लग सकता है, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका महँगा पड़ेंगे ये, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट है, पृष्ठीय नालियाँ बार बार टूटती हैं, जबकि भूमिगत नालियाँ बार बार नहीं टूटती हैं। क्यों? देखो, कच्ची नालियाँ होंगी, पानी ज़्यादा बरसात हुई तो पानी के साथ ही नालियाँ भेजाएँगी, मिट्टी भेजाएगी, तो बार बार टूट जाएँगी, और बार बार टूट जाएँगी तो इसमें आप कह सकते हैं मरम्मत करने में खर्चा भी अधिक आएगा। जबकि हम बात करें भूमिगत जल निकास वाली नालियों की, तो नालियाँ बार बार नहीं टूटती, क्योंकि पक्की होती हैं, नीचे होती हैं, तो कोई दिक्कत इसमें नहीं आने वाली। तो दोस्तों ये आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से समझ में आएगा। वैसे आपने देखा होगा ये क्वेश्चन काफ़ी बड़ा दे रखा है आपकी किताबों में, लेकिन दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो छोटे ही पूछा जाएगा। आप बिल्कुल परेशान ना हो, अच्छी तरीके से पढ़ें, कहीं समझ में नहीं आता तो आप हमसे पूछ सकते हैं, बिना परेशान हुए आप कॉल करिए। आपको पता ही है हमारा mobile number seven two two four double zero two six two eight है। दूसरा, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भी हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम आठवें क्वेश्चन की। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, जल निकास को प्रभावित करने वाले कारक बताइए। तो जल निकास को बहुत सारे जो कारक होते हैं वो प्रभावित करते हैं। जैसे हम बात करें सबसे पहले भूमि की ढाल, बिल्कुल भूमि की ढाल कैसी है, कम है या ज़्यादा है, तो उसी प्रकार हम नालियाँ बनाएंगे। भूमि की किस्म, भूमि कैसी है, जैसे जैसे आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि भूमि की किस्म, अगर भूमि की किस्म मान के चलिए चिकनी मिट्टी है, तो चिकनी मिट्टी में हमको भूमिगत नालियाँ नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि जो नालियों पाइप हम जैसे मोटे वाले पाइप जो डाला जाता है, पोल वाला, टाइल्स वाला जो भी होता है, तो वो चिकनी मिट्टी में काम नहीं करते, क्योंकि मिट्टी से उनके छिद्र क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो ठीक है, भूमि की किस पर डिपेंड करता है। अगर भूमि चिकनी है तो वहाँ पर आप कौन सी नालियाँ बनाओगे, बताइए कौन सी नालियाँ बनाएंगे हम लोग? वहाँ पर हम लोग नालियाँ बनाएंगे पृष्ठीय, और जहाँ पर आपकी बलुई दोमट मिट्टी होगी वहाँ पर बनाएंगे कौन सी, आपकी भूमिगत। भूमि की कीमत, बिल्कुल जहाँ पर कीमत कम है वहाँ पर पृष्ठीय नालियाँ, जहाँ पर भूमि की कीमत अधिक है वहाँ पर भूमिगत नालियाँ, क्योंकि जो काम अच्छी भूमि की ज़्यादा कीमत है तो हम लोग काम परमानेंट करेंगे, भूमिगत नालियाँ बनाएंगे, पक्की नालियाँ बनाएंगे, ठीक है। चौथा, किसान की आर्थिक स्थिति, बिल्कुल अगर किसान की आर्थिक स्थिति अच्छी है तो भूमिगत नालियाँ बनाइए, पक्की नालियाँ बनाइए, और किसान की आर्थिक स्थिति कमज़ोर है, गरीब किसान है, तो वो पृष्ठीय नालियाँ बना सकता है, कच्ची नालियाँ बना सकता है। पांचवा पॉइंट है अनावश्यक जल की मात्रा। तो अनावश्यक जल की मात्रा कैसे प्रभावित करती है? अगर मानकर चलिए ज़्यादा पानी आपके खेत में भरा रहता है तो आप लोग उसको पक्की नालियाँ बनवाइए, भूमिगत नालियाँ बनवाइए। अगर अनावश्यक जल कम मात्रा है, पानी की मात्रा कम ही रहती है, तो पृष्ठीय नालियों से ही काम चला सकते हैं। तो ये थे जल निकास को प्रभावित करने वाले कारक। नाम तो आपको बता ही दिया, साथ में मैंने ये भी बता दिया कि कैसे कैसे ये प्रभावित करते हैं। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं आगे नाइन पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि में अधिक जल एकत्रित होने की स्थितियाँ लिखिए। बिल्कुल क्वेश्चन पूछ रहा है कि ऐसी कौन-कौन सी स्थितियाँ आ जाती हैं जिस स्थिति में खेत में पानी भर जाता है, तो हम उस स्थितियों को समझेंगे। सबसे पहली स्थिति है अधिक वर्षा होना। तो अधिक वर्षा होना, अगर पानी अधिक बरस जाता है, पानी अधिक वर्षा होगी तो आपको ऑब्वियसली बात है खेत में पानी भरा होगा ही होगा, तो एक स्थिति तो ये हुई। दूसरा, सिंचाई के तुरंत बाद वर्षा होना, बिल्कुल जैसे मान के चलो अपन ने सिंचाई की, खेत में पानी दिया और उसके तुरंत बाद क्या हो गई, वर्षा हो गई। तुरंत बाद वर्षा हो गई तो आपको पता है तो पहले से ही सेचुरेट थी आपकी सॉइल, ऊपर से पानी और बरस गया तो खेत में ये पानी भर जाएगा। तो दो स्थिति क्लियर हुई। तीसरी स्थिति है निचले धरातल वाली मृदा में। अगर मान के चलिए आपका जो खेत है या आपकी जो भूमि है, आगे बात करते हैं आपका निचले धरातल वाली मृदा में। निचले धरातल वाली मृदा कौन सी होती है आपकी, जैसे नीचे आपकी भूमि है तो उसकी बात कर रहे हैं हम लोग पहले से। तो अगर चारों अब जो नीचे वाली है और भूमि से, तो वहाँ पर इकट्ठा पानी होगा, सीधी बात है, नीचे है, धरातल सेम है और उसके बीच में कोई खा नीची सी जगह है तो उसमें पानी भरा हो जाएगा। तो एक स्थिति ये है। चौथी स्थिति ये है कि भूमि के नीचे कठोर परत होना। भूमि के नीचे कठोर परत, कठोर परत क्या हो सकती है, या तो कोई चट्टान हो नीचे, ऊपर मिट्टी नीचे चट्टान है, तो आपको सीधी सी बात है नीचे पानी आपका जाएगा नहीं, जब नीचे पानी नहीं जाएगा तो ऊपर भर के रह जाएगा। तो एक स्थिति ये है। और आपका चट्टानों से घिरी हुई मृदा, गिरी नहीं घिरी हुई मृदा होना चाहिए, यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, घिरी हुई मृदा में, बिल्कुल अगर चारों तरफ से चट्टान है और बीच में आपकी मृदा है तो आपको पता है जो भी चट्टानों पर पानी पड़ेगा वो रिस रिस के कहाँ पर आएगा, उस मिट्टी में आएगा जो घिरी हुई है चारों तरफ से, वहाँ पर, तो वहाँ पर पानी भर जाएगा। तो इन पाँच स्थिति मैंने आपको बताई, इन स्थितियों में आपका जो जल है वो एकत्रित हो सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। कहीं पे आपको प्रॉब्लम आए तो आप लोग मुझे कॉल कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। बात करते हैं आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की दोस्तों, सिंचाई एवं जल निकास में अंतर। ये आपको पहले जो चार नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता था तब का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर भी मैंने इसके चार पॉइंट रखे हैं। वैसे दो नंबर में पूछा जाएगा लेकिन चार रखे हैं क्योंकि इससे आप भूलो नहीं, है ना। अगर भूल भी जाए तो दो तो आपको याद बने रही। वैसे जनरली ये सिंपल है, सबको याद भी होगा। पहला है सिंचाई की बात करें तो खेत में कृत्रिम विधि से पानी देना सिंचाई कहलाता है। बिल्कुल कोई खेत है अगर पानी दे रहे हैं कृत्रिम रूप से तो उसे क्या कहेंगे, सिंचाई। जल निकास की बात करें तो जल निकास क्या पहले ही बता दिया मैंने कि खेत में भरे हुए फालतू पानी को बाहर निकालना आपका जल निकास कहलाता है। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, सिंचाई करने से खेत का जल स्तर ऊपर उठता है। बिल्कुल हम पानी भरते हैं देते हैं तो आपको सीधी सी बात है वहां का जो वाटर लेवल है वो उठेगा, और अगर खेत से पानी निकालते हैं तो जल स्तर आपका जो वाटर लेवल है वो नीचे चला जाएगा। है कि नहीं, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं है? देखिए अगर पानी भरते हैं तो वाटर लेवल बढ़ेगा और पानी अगर निकालते हैं तो वाटर लेवल घटेगा, सीधी सी बात है।
तो सिंचाई में वही काम होता है, पानी भरते हैं, और जल निकास में वही काम होता है कि खेत में से पानी बाहर निकालते हैं। तीसरा पॉइंट है, सिंचाई की आवश्यकता वर्ष भर होती है, जबकि जल निकास की आवश्यकता केवल वर्षा ऋतु में होती है। बिल्कुल, सिंचाई तो भैया वर्ष भर चाहिए, जब भी पानी नहीं बरसेगा तब भी पानी करना, रबी में तो करते हैं, जायद में भी सिंचाई करते हैं, सिर्फ वर्षा ऋतु में नहीं करते हैं। जब कभी मान के चलो पानी नहीं बरसता है तब भी करना पड़ती है। कहने का मतलब सिंचाई की आवश्यकता वर्ष भर होती है, जबकि जल निकास की आवश्यकता सिर्फ वर्षा ऋतु में होती है। वर्षा ऋतु में ही क्यों होती है? क्योंकि वर्षा ऋतु में ही पानी बरसता है, तभी पानी भरता है खेत में, तो तभी आपको पानी को बाहर निकालने की आवश्यकता पड़ती है। चौथा भी समझ लो, सिंचाई का जल घरेलू उपयोग में काम में आ जाता है, जबकि जल निकास का जो जल होता है वो घरेलू उपयोग में नहीं आता है। सिंचाई का जल घरेलू उपयोग में ला सकते हैं, क्योंकि बोरिंग से पानी या आपका ट्यूबवेल जो भी है, आपका कुआँ से पानी है तो उसका यूज कर सकते हैं। जबकि जल निकास का पानी आपको पता है उसमें विभिन्न प्रकार के लवण मिल जाते हैं, आपका बेकार पानी हो जाता है, वो पानी निकले हुए पानी का आप घरेलू उपयोग में नहीं ला सकते। तो ये थे आपके जल निकास एवं सिंचाई में अंतर, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया। बात करते हैं आगे नेक्स्ट आपका जल निकास की विभिन्न प्रणालियों को नाम बताइए। प्रणालियां हैं प्राकृतिक प्रणाली, हेरिंगबोन प्रणाली और ग्रिडिरॉन प्रणाली। तीन प्रणालियां हैं। तीनों प्रणालियां को अगर आपको डिटेल में ही पढ़ना है तो डिटेल में आप लोग पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि रीज़न ये है क्योंकि क्वेश्चन दो नंबर का आएगा तो नाम ही सिर्फ पूछे जाएंगे, आपके नाम की ही आपको दो नंबर मिलेंगे। अगर चार नंबर पूछा जाता तो मैं इसकी आपको पूरी डिटेल भी बता सकता था कि प्राकृतिक प्रणाली क्या होती है। और मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाया था, मतलब सबसे पहले जल निकास का, उसमें इनको समझाया भी है, ठीक है ना। और समझना भी चाहते हो तो मैं आपको यहीं कहीं भी समझा सकता हूँ। थोड़ा सा देख लो, प्राकृतिक प्रणाली जैसे ढाल होती है वैसे ही बना देते हैं। हेरिंगबोन प्रणाली में जो नाली होती है ना, वो बिल्कुल खेत के बीचों बीच बनाई जाती है और सहायक नाली इधर से उधर से उसमें जोड़ दी जाती है। और ग्रेडिंग रोन जो प्रणाली होती है उसमें क्या कहते हैं, ग्रेडिरोन में कि निचले वाले धरातल पर मुख्य नाली एवं इधर उधर से उसमें सहायक नाली जोड़ दी जाती है। सिर्फ ये अंतर होता है, बस ये तीनों याद रखना। प्रश्न नेक्स्ट है बार बार आपका, कच्ची खुली या अस्थायी नालियों के दो लाभ एवं दो हानियां लिखिए।
तो दो लाभ हैं आपके, दो हानियां दोस्तों। लाभों की बात पहले कर लेते हैं हम लोग कि कच्ची खुली या अस्थायी नालियाँ पूछा जाए एग्जाम में तो नालियाँ बनाने में पहले खर्च कम आता है। सही बात है, कच्ची नालियाँ बना रहे हैं, अस्थायी नालियाँ बना रहे हैं तो सीधी सी बात है खर्चा कम आएगा, क्योंकि मिट्टी की बनाई जाएंगी, सीधी सी बात है कोई भी किसान बना सकता है। दूसरी बात है नालियों का आकार घटाया बढ़ाया जा सकता है, बिल्कुल, क्योंकि कच्ची खुली नालियाँ हैं, उनका आकार आप जितना छोटा करना चाहो छोटा कर सकते हो, बड़ा करना चाहो बड़ा भी आप लोग कर सकते हो। तो ये बात, ये लाभ हुए, तो दो लाभ इसके आपको समझ में आ गए होंगे। <clears throat> बात करते हैं दोस्तों आगे हानियों की। तो नालियाँ बार बार टूट जाती हैं, कच्ची खुली नालियाँ बार बार टूट जाती हैं, क्योंकि मान के चलो जब भी कभी पानी बरसा अधिक, पानी बरसात अधिक हुई तो नालियाँ टूटेंगी, सिंपल सी बात है।
कृषि क्रियाएँ करने में परेशानी आती है। बिल्कुल, कृषि क्रियाएँ करने में क्या आएगी, परेशानी आती है। सही बात है, क्योंकि नालियाँ ऊपर बनाई जाती हैं, पृष्ठीय नालियाँ होती हैं, कच्ची नालियाँ होती हैं, तो जैसे जुताई है, बुवाई है, तो वो करने में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि बार बार टूट जाएंगी, आपके कल्टीवेटर चलाओगे वहाँ पर जुताई करोगे तो ये प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है ना। और आपकी एक तीसरी हानि भी जोड़ दी है, भूमि कटाव की संभावना रहती है, क्योंकि जब मिट्टी हम नालियाँ बनाते हैं, कच्ची नालियाँ होती हैं, अस्थायी होती हैं जनरली, तो पानी जो बरसता है उसके साथ मिट्टी बह जाती है, तो उसको भूमि कटाव कहते हैं, तो उसकी संभावना भी बनी रहती है। तो दोस्तों ये थे कच्ची खुली एवं अस्थायी नालियों के दो लाभ एवं दो हानि। बात करते हैं आगे स्थायी या पक्की नालियों के लाभ एवं हानि लेके दो लाभ दो हानि इसमें भी मैंने बता देता हूँ, तीन तीन जोड़ दिए, कोई बात नहीं है, क्योंकि आप एक भूलो ना, इसलिए मैंने एक एक्स्ट्रा भी रखा है, है ना। नालियाँ बार बार नहीं टूटती, सही बात है, पक्की नालियों का लाभ ये है कि नालियाँ बार बार नहीं टूटती हैं, स्थायी नालियाँ। दूसरा है भूमि कटाव की संभावना कम रहती है, भूमि कटाव की संभावना क्या रहती है, कम रहती है, क्योंकि आपकी जो पक्की नालियाँ हैं तो संभावना कम ही रहेगी, बार बार टूटेंगी नहीं, है ना, सिंपल सी बात है। और पानी का रिसाव भी नहीं होता, पानी का रिसाव कच्ची नालियों में ज़्यादा होता है, पक्की नालियों में तो बिल्कुल नहीं होता, पक्की है कहाँ से पानी निकलेगा, निकल ही नहीं सकता है, तो रिसाव नहीं होता। तो ये लाभ होते हैं दोस्तों स्थायी या पक्की नालियों के, समझ में आपको आ रहे होंगे। बात करते हैं नेक्स्ट आपकी हानियों की। तो नालियाँ बनाने में खर्चा दिखाता है, पहली बात तो बिल्कुल आएगा, क्योंकि पक्की नालियाँ भैया ईंट से पत्थर से बनाई जाएंगी या लोहा से, जो भी सीमेंट यूज किया जाएगा, तो उसमें खर्चा अधिक आएगा। दूसरा है तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होती है। तकनीकी ज्ञान का मतलब होता है हर कोई व्यक्ति इन नालियों को नहीं बना सकता है, उसके लिए आपको अच्छे प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, तभी उन नालियों को बना सकता है, मतलब आम व्यक्ति नहीं बना सकता, एक किसान नहीं बना सकता है। तो कहने का मतलब तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होती है, तो ये भी एक हानि मानी जाएगी। और तीसरी जो हानि है वो है कि नालियाँ बनाना कठिन होता है। सही बात है कि नालियाँ बनाना कठिन होता है, हर मैंने अभी पहले ही बताया कि हर कोई व्यक्ति इसको नहीं बना सकता है। बात करते हैं आगे जल निकास गुणांक किसे कहते हैं। अच्छी तरीके से समझ लेना, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। किसी ज्ञात क्षेत्रफल से 24 घंटे में जितने सेंटीमीटर या इंच पानी का निकास किया जाता है उसे जल निकास गुणांक कहते हैं। तो बेटा मैं आपको बताऊं, किसी ज्ञात क्षेत्रफल से मान के चलिए कोई एक हेक्टेयर खेत है और 24 घंटे में उसमें से जितने सेंटीमीटर या इंच में, या तो पानी सेंटीमीटर में माप सकते हैं, इंच में मापो, ठीक है ना। तो जितने पानी निकला, जितने इंच निकला या जितने सेंटीमीटर पानी निकला, निकास किया गया, उसे क्या कहते हैं, जल निकास गुणांक कहते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, किसी भी क्षेत्र, कोई ज्ञात क्षेत्रफल है उसमें से 24 घंटे में जितना पानी निकल रहा है, सेंटीमीटर में नापते हैं, इंच में नापते हैं, तो जितना भी सेंटीमीटर जितने इंच पानी निकला उसको आ, क्या कहते हैं, उसको जल निकास गुणांक कहा जाता है। उम्मीद करता हूँ थोड़ा सा समझ में आएगा, पूरी तरह से थोड़ा सा नहीं आ पा रहा होगा, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि कोई ज्ञात क्षेत्रफल है, ज्ञात का मतलब हमें पता है और पता है तो उसमें से 24 घंटे में से 24 घंटे में जितना पानी निकाला हमने, मतलब जल निकास किया उसमें से जितने सेंटीमीटर पानी निकला या जितना इंच पानी निकला, उसको जल निकास गुणांक कहते हैं। अब अच्छी तरीके से समझ में आ गया हो, ऐसी उम्मीद मैं करता हूं आपसे, ठीक है ना दोस्तों। समझ में आ रहा होगा पूरे क्वेश्चन। आगे बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट आपका भूमि में अधिक या अतिरिक्त जल होने से कौन-कौन सी हानियाँ होती हैं। दोस्तों ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है और सोलहवां क्वेश्चन इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। भूमि दलदली हो जाती है। पहली बात तो ये है कि हानि, सबसे पहली बात अतिरिक्त जल, अगर मान के चलो हमारे खेत में अधिक पानी भरा हुआ है तो उससे हमको क्या हानि होगी। पहली हानि तो ये होगी कि भूमि दलदली हो जाती है, मतलब कीचड़नुमा हो जाएगी भैया, पानी भरा रहेगा। भूमि की उर्वरा शक्ति कम हो जाती है, बिल्कुल, क्योंकि भूमि अम्लीय हो जाएगी या जो भी होगी, क्षारीय भी हो सकती है अगर पानी में लवण है तो लवणीय भी हो सकती है, तो उर्वरा शक्ति कम हो जाएगी। और उर्वरा शक्ति का मतलब आप अच्छी तरह जानते हो कि उसमें शक्ति नहीं बचेगी कि वो पोषक तत्व पौधों को उपलब्ध करा सके। समझ में आया ना? उर्वरा शक्ति का मीन्स क्या होता है कि पौधों को पोषक तत्व उपलब्ध कराने की क्षमता ही क्या कहलाती है, आपकी उर्वरा शक्ति कहलाती है। अगर पानी भर गया खेत में तो उर्वरा शक्ति कम हो जाएगी, ऑब्वियसली बात है। फसलें सड़ गल जाती हैं, बिल्कुल खेत में पानी भरा, अगर अपनी फसल खड़ी हुई है सीधी सी बात है वो गल जाएगी, क्योंकि सड़ गल जाएगी, रीज़न क्या है, उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी। भूमि की जुताई एवं बुवाई समय पर नहीं हो पाती है, बिल्कुल खेत में पानी भरा है तो बताइए आप जुताई बुवाई कर सकते हो? नहीं कर सकते हो, सीधी सी बात है। तो भूमि जुताई एवं बुवाई समय पर नहीं हो पाती है। तो ये है अतिरिक्त जल से या अधिक जल से होने वाली हानियाँ। उम्मीद करता हूँ समझ में आया। लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, जल निकास का पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है। जल निकास का पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है? पहला प्रभाव तो ये पड़ता है कि आई थिंक ये गलत पॉइंट लग रहा है, पतले सर निकलने से बच जाती है, ये तो मुझे नहीं लगता कोई पॉइंट है, मिसप्रिंट किया है थोड़ा सा, uh, इसको छोड़ दीजिए। चलो दो आपको तो याद करना है, दूसरा बता देना। फसलों का उत्पादन बढ़ जाता है। क्या होता है आपका? फसलों का उत्पादन बढ़ जाता है, बिल्कुल। अगर आपको पानी बाहर निकाल दिया तो अच्छी बात है, और इसमें प्रोडक्शन बढ़ना ही है क्योंकि पानी भरा रहेगा तो प्रोडक्शन घट जाता है। तीसरा पॉइंट है, पौधों में रोग एवं कीट कम लगते हैं, क्योंकि पानी में रोग एवं कीटों का प्रकोप ज़्यादा हो सकता है। अगर पानी अपन ने निकाल दिया तो रोग एवं कीटों का प्रकोप कम हो जाता है। पौधों की जड़ें भूमि में अधिक गहराई तक जाती हैं, बिल्कुल अगर अपन ने पानी निकाल दिया तो जो आपकी पौधों की जड़ें वो अधिक गहराई तक चली जाएंगी। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आपको पूरी तरीके से चैप्टर समझ में आएगा और इसमें से एक भी क्वेश्चन मैंने नहीं छोड़ा है। अगर आपको लगता है कि सर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो आप लोग मुझे बिल्कुल बताएं, नहीं पूछा जाएगा, बिल्कुल आपको दोनों क्वेश्चन दो दो नंबर के मिल जाएंगे। और आपको पता है चार क्वेश्चन मिलेंगे, क्योंकि आपको दो तो अथवा में आने हैं, तो इसी चैप्टर से आने हैं और कहीं से नहीं पूछे जाएंगे। ये रूल होता है बेटा बोर्ड का कि आपको नीचे लिखा है, जब भी ब्लू प्रिंट आया, जब नीचे दिया उन्होंने कि जिसमें से आपका मेन क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसी से आपका अथवा पूछा जाएगा। अब जैसे आपको पता है कि इससे दो क्वेश्चन पूछने दो दो नंबर के, तो दो अथवा भी पूछे जाएंगे, तो यानी चार क्वेश्चन आपके हो गए इस चैप्टर से, तो आप लोग चार में से दो तो कर ही दोगे, है ना। तो मतलब आपको इसी में से पूरे मिल जाएंगे। ठीक है, बस आप पढ़ते रहें, मेहनत करें, कहीं दिक्कत आए तो आप जरूर कॉल या मैसेज कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों को, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आज के लिए इतना ही, नमस्कार।